नमस्कार दोस्तों, मैं गोपाल आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों, जैसा कि आज से चार बहुत बड़ी अपडेट निकल कर के आ रही है purneauniversity पूर्णिया और BN MANDAL university Madhepura से। तो दोस्तों, क्या है अपडेट आज के इस वीडियो में आप मेरे साथ बने रहिएगा शुरू से अंत तक। जैसे कि दोस्तों, स्नातक सत्र 2020 से 21 में ऐसे छात्र जो यूजी में नामांकन के लिए purneauniversity पूर्णिया में नामांकन किए थे, उनका किसी कारणवश फर्स्ट या सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, तो इसी इसके रिगार्डिंग purneauniversity ने कल एक नोटिस जारी किया था। जैसे कि दोस्तों, आप मेरे इस स्क्रीन पर देख सकते हैं, 2 दिसंबर 2020 का नोटिस है दोस्तों, ये ऑफिशियल नोटिस है purneauniversity पूर्णिया का। तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, सभी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि स्नातक सत्र 2020 से 21 की प्रथम एवं द्वितीय चयन सूची से ऐसे छात्र जो नामांकन नहीं करा सके एवं वैसे छात्र जिनका नाम दोनों सूची में, में से किसी में नहीं आया, उन्हें विश्वविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय पोर्टल purneauniversity.ac.in पर सुधार करने का समय दिया जाता है। तो दोस्तों, आप किस तरह से सुधार कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको जो अप्लाई करते समय रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया था और पासवर्ड, उसके साथ आपको purneauniversity के इस ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉग इन करना है। तो इसका जो सुधार का डेट है दोस्तों, वो 3 दिसंबर से 7 दिसंबर 2020 तक रखा गया है। तो जल्द से जल्द आप बिना विलंब किए सुधार कर लीजिए, अन्यथा आपका नाम किसी संयोगवश नहीं आ सकता है। तो जैसा कि दोस्तों, इसका जो नोटिस है यह एक हिंदुस्तान आर्टिकल पर भी दिया गया है, आप देख सकते हैं मेरे इस स्क्रीन पर। 3 से 7 दिसंबर तक आवेदन में कर सकते हैं सुधार। विद्यार्थी अपने आईडी और पासपोर्ट पासवर्ड से कर सकते हैं लॉगिन। जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ इसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ। अब जो दूसरी अपडेट है वो D L Ed phase two phase परीक्षा को लेकर के है। तो क्या है अपडेट, बात करते हैं। D L Ed phase two phase परीक्षा 2020 बुधवार से 3 परीक्षा केंद्रों में शुरू हो गया। तो दोस्तों, यह जो है सोशल डिस्टेंसिंग के साथ 6000 अभ्यर्थी देंगे एग्ज़ाम डीएलएड का। तो दोस्तों, कल जो है चार दिसंबर को तेईस परीक्षा केंद्रों पर होने जा रही है आईटीआई कैट 2020 की परीक्षा। तो आईटी आईटीआई कैट परीक्षा चार दिसंबर को ज़िले के तेईस परीक्षा केंद्रों पर होगी। परीक्षा में लगभग 6000 अभ्यर्थी भाग लेंगे। जैसा कि आप दोस्तों देख सकते हैं, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सक ले सकते हैं। जो अब जो तीसरी अपडेट है दोस्तों, वो बीएड कोर्स के लिए है। जैसा कि दोस्तों BN MANDAL university के अंतर्गत जो तीन कॉलेज आते थे कॉलेज आते थे, उसका किसी कारणवश किसी कारणवश एनसीटीई ने उसका मान्यता 2019 में रद्द कर दिया था, तो उसका मान्यता फिर से वापस हो गया है। तो इसमें टीपी कॉलेज, ओपीएस कॉलेज और फरजगंज कॉलेज फरजगंज भी शामिल है, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों इस स्क्रीन पर। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरा वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के पास करें शेयर, लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks for watching my video.